अगर जातिवाद होते तो हम जगदेव बाबू को क्यों अपना नेता मानते, हम लोहिया जी को अपना नेता क्यों मानते? अभी आप बताइए, अगर Alok Mehta जी जगदेव बाबू जी का नारा को दोहराए हैं तो क्या Alok Mehta जी जातिवादी हो गए क्या? इनके डिजाइन में हम लोगों को फंसने की जरूरत नहीं है।
नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। एक एक करके आरजेडी के आरजेडी कोटे से जो मंत्री हैं उनके विवादित बयानों के बाद आज Tejashwi Yadav ने Alok Mehta के बयान का खुल के समर्थन कर दिया है। दरअसल आज Tejashwi Yadav Alok Mehta द्वारा आयोजित जगदेव प्रसाद को लेकर के आयोजित एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए मंच पर थे, तो Tejashwi Yadav ने Alok Mehta के बयान का समर्थन किया। दरअसल Alok Mehta ने एक बयान में कहा था कि जब अंग्रेज इस देश से इस देश को आज़ाद करके चले गए, लेकिन इस देश को 10% लोगों के हवाले कर दिया जो कि आज शोषण कर रहे हैं, और इसी के बाद जो है विवाद बढ़ गया था। Alok Mehta ने उन लोगों को अंग्रेजों का गुलाम दलाल तक कहा था। इसी के बाद जो है लगातार Alok Mehta जो है को धमकी दी जा रही थी, जान से मारने तक की धमकी दी गई, लेकिन Alok Mehta अपने बयान पर कायम रहे। और आज Tejashwi Yadav जब मंच पर पहुंचे तो Tejashwi Yadav ने देखिए किस तरीके से मंच पर पहले सुनवाते हैं आपको कि Alok Mehta के बयान का समर्थन किया और कहा कि इस तरह के जो लोग हैं, इस तरह की जो मानसिकता वाले लोग हैं, वैसे लोगों से बचने की जरूरत है। Tejashwi Yadav ने अपने बयान में कहा, हम जातिवादी नहीं, जातिवादी नहीं हमने, उन्होंने कई नेताओं के नाम गिनवा करके कहा कि हम लोगों को इनके डिजाइन में फंसने की जरूरत नहीं है, एकजुट होकर के लड़ाई लड़ने से काम करना है। Alok Mehta जातिवादी हो गए क्या, इस तरह की बात जो वो कही गई है। इसके आगे वो कहते हैं कि कौन लोग हैं वो, ये वही लोग हैं जो देश में धर्म के नाम पर चर्चा करा के लूट का काम कर रहे हैं। पहले सुनवाते हैं आपको क्या कुछ कह रहे हैं Tejashwi Yadav.
अगर जातिवाद होते तो हम जगदेव बाबू को क्यों अपना नेता मानते, हम लोहिया जी को अपना नेता क्यों मानते, हम चौधरी देवीलाल जी को अपना नेता क्यों मानते, हम चौधरी चरण सिंह को अपना नेता क्यों मानते? ये सब केवल और केवल भरमाने वाली बातें हैं और इनके डिजाइन में हम लोगों को फंसने की जरूरत नहीं है। आप सब लोग सजग रहिए और इनके डिजाइन को पहचानिए और एकजुट होकर के लड़ाई लड़ने का काम कीजिए। अभी आप बताइए, अगर Alok Mehta जी जगदेव बाबू जी का नारा को दोहराए हैं तो क्या Alok Mehta जी जातिवादी हो गए क्या? बताइए आप लोग। और आप देखिएगा कि Alok Mehta जी को मारने की धमकी दी जा रही है। कौन लोग हैं ये लोग?
चाहे Alok Mehta जी को मारने की बात हो, धमकी मिल रही हो, चाहे जो मौर्य हैं यूपी में उनको धमकी मिल रही हो मारने की, ये लोग कौन लोग हैं? ये लोग वही लोग हैं जो देश में धर्म के नाम पर चर्चा करा करके देश को जो है लूटने का काम कर रहे हैं। आज बताइए, आज बजट था कि नहीं था? आज।
बता दें कि tejashwi yadav ने Alok Mehta के बयान का समर्थन कर दिया है। आपको बता दें कि Alok Mehta की तरफ से अपने बयान में, दरअसल Alok Mehta ने अपने बयान में कहा था कि दस फीसदी लोगों को अंग्रेजों का दलाल बताते हुए उन्होंने कहा था कि वो अपने बयान पर कायम हैं, लगातार उनके बयान जो है वो सामने आते रहे हैं। आपको बता दें कि Alok Mehta शहीद जगदेव प्रसाद की शताब्दी जयंती को लेकर के अपने पुराने बयान पर एक बार फिर से कायम थे और बीजेपी और आरएसएस पर हमला किया। तो उन्होंने कहा कि अंग्रेजों के दलालों का संचालन नागपुर से होता है। मंत्री Alok Mehta ने अपनी दस परसेंट वाली बयान पर कायम रहते हुए कहा था कि शहीद जगदेव प्रसाद ने यह बात कही थी कि जो अंग्रेजों के दलाल थे, अंग्रेजों ने भारत से जाने से पहले अपनी सत्ता उन्हें सौंप दी, वह शोषक हो गए। यह वही दस परसेंट है जो रूप बदल बदल के लोगों का शोषण करते हैं। और इसी बयान के बाद जो है खूब बवाल मचा था। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।